Hello friends, welcome to Math Easy. Friends, आज की वीडियो में हम सीखेंगे घातांक के सवाल। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सवाल है, यदि पाँच के घात यक्स प्लस तीन बराबर पच्चीस के घात थ्री एक्स माइनस फोर है तो यक्स का मान क्या होगा? तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो आइए सीखते हैं इसको। इसको बहुत ही आसान तरीके से मैं बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हमें क्या करना होता है, अब यहाँ देखिए बराबर का चिन्ह है, बराबर के इधर बायां पक्ष इधर दायां पक्ष होता है, ठीक। दोनों पक्ष में देखिए यहाँ पे पांच दिया हुआ है, यानी कि बेस जो दिया हुआ है पांच है, यहाँ पे पच्चीस है। तो सबसे पहले बेस को बराबर किया जाता है। तो बेस को बराबर देखिए कैसे करते हैं, यहाँ पे पांच है, क्या पच्चीस को हम पांच के रूप में लिख सकते हैं? लिख सकते हैं, पांच के पावर दो लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पांच के पावर में यक्स प्लस थ्री लिखेंगे और बराबर में यहाँ पे पच्चीस है तो यहाँ पे पांच का स्क्वायर लिख दीजिए, ठीक है। और फिर उसके पावर में क्या दिया हुआ है, उसके घात क्या दिया हुआ है, थ्री एक्स माइनस फोर दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, एक घात का रूल होता है कि जब घात पर घात होता है तो उसका गुणा हो जाता है आपस में, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पांच के पावर एक्स प्लस थ्री बराबर, और यहाँ पे पांच के घात, अब देखिए दो, पांच के ऊपर दो घात है, फिर इसका पूरे का घात है, तो ये आपस में गुणा हो जाएंगे, ठीक है। ये प्रॉपर्टी होती है। तो यहां से हम दो में इसका गुणा कर दीजिए, तो दो तिहाई छह एक्स माइनस दो चौको आठ, ठीक है। अब देखिए, अब घात का रूल कहता है, उसके प्रॉपर्टी कहती है कि जब बेस बराबर होते हैं तो जो उसका घात होता है, पावर होता है, वो आपस में बराबर होते हैं, ठीक है। तो आपस में बराबर कर लीजिए। तो यहाँ पे x प्लस थ्री है पावर, और यहाँ पे क्या है, सिक्स एक्स माइनस एट है, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब देखिए जो समान पक्ष हैं उनको एक साथ कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पे जो चर राशि है x है और यहाँ भी x है, तो इनको एक तरफ ले जाइए। तो यहाँ पे छह एक्स है, इस x को इस तरफ लेके आएंगे दाएं तरफ, तो माइनस हो जाएगा, तो यहाँ से घट जाएगा। तो हम इसको ऐसे लिख लेते हैं, ठीक है, सिक्स एक्स माइनस एक्स बराबर, और देखिए यहाँ पे माइनस आठ है और यहाँ पे प्लस थ्री है, तो यहाँ पे प्लस थ्री या माइनस आठ को इसके तरफ ले जाइए, तो यहाँ पे प्लस आठ हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब देखिए छह एक्स में से यक्स जाएगा तो कितना बचेगा, पांच एक्स बचेगा, और तीन और आठ क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। अब यहां से हमें क्या पूछ रहा था, यक्स का मान, तो यक्स का मान क्या हो जाएगा, ग्यारह बटे पांच हो जाएगा। ठीक है, तो यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से अगर घात के क्वेश्चन आपको दिख-, दिखते हैं तो यही कॉन्सेप्ट लगाएंगे और आप सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को आप लाइक भी कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.